Good morning and welcome to Reasoning Expert M Rahul. तो आज का हमारा जो video रहेगा, मेन video वो रहेगा distance और डायरेक्शंस के क्वेश्चंस के ऊपर। देखो, मैं आपको हर एक टाइप के क्वेश्चंस करवाना चाहता हूँ, इसलिए मुझे कंप्लीट टॉपिक कंप्लीट करने में काफ़ी टाइम लग रहा है, ठीक है। यही रीज़न है, नहीं तो मैं टॉपिक दो दिन में कंप्लीट कर सकता हूँ, लेकिन मैं कुछ क्वेश्चंस लेकर आ रहा हूँ डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के कि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो एग्जाम में, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन, मतलब ये क्वेश्चन है, उसके बाद इसके अंदर कितने क्वेश्चन है वो मैं आगे बताता हूँ, पहले हम इसे ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। तो स्टेटमेंट क्या है, if you start running from a point towards north, ठीक है, एंड आफ्टर कवरिंग फोर किलोमीटर, मतलब मुझे फोर किलोमीटर नॉर्थ में जाना है। इस स्टेटमेंट स्टेटमेंट का मतलब क्या है, देखो, if you start running from a point towards north, तो मैंने एक पॉइंट ले लिया और नॉर्थ की तरफ मैं क्या कर रहा हूँ, जा रहा हूँ, ठीक है, and after covering four kilometre, तो इसके बारे में बोल रहा है, इस लाइन के बारे में बोल रहा है, ये after covering four four kilometre मतलब फोर किलोमीटर कंप्लीट करने के बाद, तो ये मेरा distance कितना हो गया, four kilometre. You turn to your left, अब मुझे यहाँ से लेफ्ट जाना है, रन फाइव किलोमीटर, ठीक है, तो लेफ्ट में चला गया और रन कर लिया मैंने कितना, फाइव किलोमीटर, ठीक है। Then again turn to your left, अब यहाँ से लेफ्ट कहाँ आएगा, नीचे को आएगा, left and run five kilometre, तो फाइव किलोमीटर कहाँ आ गया, यहाँ पर आ गया, ठीक है, फाइव किलोमीटर आ गया। And then turn to your left again, अब यहाँ साउथ की डायरेक्शन है तो लेफ्ट कहाँ होता है, इस साइड को जाएगा। And then turn to your left again another six kilometre, तो फाइव यहाँ पे, तो सिक्स कितना आ गया यहाँ पे, सिक्स किलोमीटर यहाँ पे आ गया, ठीक है। ये इसका क्या आ गया, फाइनल पॉइंट आ गया यहाँ। अब क्या बोल रहा है, यहाँ तक कर लिया ना, अब बोल रहा है आगे एंड बिफोर फिनिश, बोल रहा है फिनिश करने से पहले उसने क्या किया, you take another left turn and run one kilometre. तो अब यहाँ से वो क्या करेगा, लेफ्ट को जाएगा, वन किलोमीटर लेगा। इसका मतलब ये है, इसको छोड़ दो, ये बोल रहा है खत्म होने से पहले आपको फिर से एक लेफ्ट टर्न लेना है और वन किलोमीटर रन करना रन करना है। तो वन किलोमीटर कहाँ से रन करेगा, यहाँ से, यहाँ से पहले वो लेफ्ट जाएगा, लेफ्ट मतलब ऊपर को जाएगा और वन किलोमीटर ले लेगा, तो यहाँ पर आ जाएगा वन, ठीक है, वन यहाँ पे आ जाएगा। ये वन किलोमीटर मैंने distance लिख दी है, ठीक है, यहाँ तक कंप्लीट हो गया, ये हमारा डायग्राम बन गया। तो इसके अंदर पहला क्वेश्चन मैं लेकर आता हूँ। तो क्या पहला क्वेश्चन चेक करो, क्या बोल रहा है, how many kilometres are you from the place you started, how many kilometres are you, तो बोल रहा है कि आप अभी कितने किलोमीटर पे हो, कहाँ से, जहाँ से आपने स्टार्ट किया। तो मेरा स्टार्टिंग पॉइंट ये वाला पॉइंट है, ठीक है, ये वाला पॉइंट मेरा स्टार्टिंग पॉइंट है और ये मेरा फाइनल पॉइंट है। तो यहाँ से यहाँ तक का distance पूछ रहा है कितना है, तो देखो ये टोटल सिक्स है, यहाँ से यहाँ तक कितना हो गया, फाइव हो गया। देखो ऊपर वाला फाइव है तो फाइव यहाँ तक हो गया, और ये वाला इतना सा distance बच रहा है वो क्या है, वन किलोमीटर आ रहा है, कितना आ रहा है, वन आ रहा है। तो आपका आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड लेकर आता हूँ। तो फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया है, सेकंड क्वेश्चन ये, इसका डायग्राम ये दिया है, देखो in which direction will you be running while finishing. तो देखो फिनिश यहाँ पर हो रहा हूँ, फिनिश करने से पहले ये वाली कौन सी डायरेक्शन है, तो नॉर्थ वाली डायरेक्शन है, तो आंसर क्या रहेगा इसका, option number C north. Question number third है, after taking the second turn, देखो तो पहला टर्न क्या है, देखो ये पहला टर्न यहाँ पर आया, ठीक है, दूसरा टर्न यहाँ पर आया। After taking the second turn in which direction will you be running, तो देखो पहला टर्न मैंने कहाँ पे लिया है, ये मेरा पहला टर्न है, ठीक है, ये मेरा दूसरा टर्न है। तो यहाँ बोल के रहे after taking the second turn, तो मैंने सेकंड टर्न यहाँ से ले लिया। मैं कहाँ जा रहा हूँ, साउथ डायरेक्शन में जा रहा हूँ। तो in which direction will you be running, तो मेरा आंसर रहेगा वो रहेगा option number D, south direction. Number four, from the finishing point, finish, finishing point ये है मेरा, ठीक है। If you have to reach the point from where you started, मतलब मैंने स्टार्ट यहाँ से किया है, तो बोल रहा है अगर आपको यहाँ तक पहुँचना है तो आप कौन सी डायरेक्शन लोगे। तो देखो यहाँ से अगर मैं ये वाले डायरेक्शन लूँगा, ये कौन सी होती है, वेस्ट वाली डायरेक्शन रहती है इस साइड की। तो मैं जाऊँगा ऑप्शन नंबर बी की तरफ, वेस्ट डायरेक्शन में, तभी मैं कहाँ पहुँचूँगा, स्टार्टिंग पॉइंट में पहुँच जाऊँगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है। तो यार ये वाला क्वेश्चन चेक करो, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये भी। देखो Anil, Arya, Iti and Ira start walking from the same spot. After walking for some time all four come to a halt. तो मतलब इन्होंने एक सेम स्पॉट से चलना स्टार्ट किया, उसके बाद क्या हुआ, वो रुक गए, रुक गए। उसके बाद क्या बोल रहा है, Anil walks fifty steps exactly to the east. East यहाँ पर रहता है ना, तो अनिल क्या कर रहा है, फिफ्टी स्टेप्स क्या कर रहा है, एस लिख दिया मैंने, स्टेप्स ऐसे लिख देता हूँ, फिर ईस्ट में चला गया, ठीक है। इसको पॉइंट के मैंने ए नाम दे दिया, ठीक है, पॉइंट ए नाम दे दिया, ईस्ट में आ गया। Arya walk sixty steps to the north, तो आर्या कहाँ पर आ जाएगा, सिक्सटी स्टेप्स आएगा यहाँ पे नॉर्थ पे, ठीक है। मैं लिख देता हूँ पॉइंट ए पॉइंट बी ये हो गया। तो गाइस देखो पॉइंट ए हो गया, या फिर इसको, इसको भी ले सकते हो आप, क्योंकि दोनों एक जगह रुके थे ना, all four come to a halt, तो ये वो हॉल्ट वाला पॉइंट है ये जो है। तो इसको मैं ए लिख देता हूँ, ठीक है, इसको मैंने ए लिख दिया, इसे मैंने बी लिख दिया, और इस पॉइंट को मैंने सी लिख दिया, ठीक है। ए पॉइंट ये हो गया जहाँ पे ये रुके थे, all four come to a halt, मतलब एक जगह रुक गए तो रुकने वाला पॉइंट ये हो गया। उसके बाद बी ये हो गया, सी ये हो गया, ठीक है। आई क्या बोल रहा है, आर्या वॉक्स ये हो गया north, while Ira walks seventy steps exactly to the south. तो ये सेवेंटी स्टेप्स कहाँ जाएगी, साउथ में जाएगी, ठीक है। तो सेवेंटी स्टेप्स यहाँ पे लिख दिया मैंने, ए बी सी। तो देखो ये पॉइंट ए हो गया, बी सी और ये डी लिख दिया। तो ले, लेकिन मैं इनको ये भी लिख देता हूँ कि इनके नाम जो है, क्योंकि मैंने नाम यहाँ पे लिखे नहीं है इनके। तो देखो ये जो था ना, पहले कौन वॉक किया था यहाँ पे, सबसे पहले किया था अनिल, तो इसको अनिल लिख देता हूँ, क्वेश्चन कंफ्यूज ना हो इसलिए मैं नाम लिख देता हूँ अनिल। उसके बाद क्या था, Arya walk sixty step to north, तो ये आर्या यहाँ पर हो गया ऊपर, नीचे क्या आ गई, इटी आ गई, I T I, ठीक है, I T I यहाँ पर आ गया। And sorry I T I नहीं था, ईरा था ये, ईरा, ई आर ए, ईरा यहाँ भी आ गया, ठीक है। और अब क्या बोल रहा है, if Iti walks forty steps exactly to the west, Forty steps exactly to the west, ठीक है। एटी जो है यहाँ पर आ रही है, तो A B C D E point A लिख दो और इसका नाम क्या है, एटी आ गई यहाँ पे, ठीक है। ये आ गया। डिटरमाइन क्या करना है, the following when all have come to a halt, ठीक है। वो तो मैंने, हमें पता है कि हॉल्ट मैंने यहाँ से स्टार्ट किया था। अब मैं इसको ना ऐसे करके ड्रॉ कर देता हूँ, इससे मुझे याद रहेगा, मतलब कि ये क्या है, आपस में एक दूसरे के लिंक है, ठीक है। अब बोल रहा है assume each person steps are exactly equal length, ठीक है, वो हमें पता है, and use nearest whole number of steps in answering. अब देखो इस वाली लाइन का क्या मतलब है, use nearest whole number of steps in answering, मतलब कई अब आप आगे हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे तो क्वेश्चंस में जो हमें ऑप्शंस दिए होंगे ना, वहाँ पे हमें नियरेस्ट होल नंबर यूज़ करना है, ठीक है। होल नंबर क्या होता है, देखो जीरो वन टू थ्री कुछ भी हो गया, सब होल नंबर में ही आते हैं, ठीक है। तो आपको करना क्या है, जैसे सपोज करो अगर आपका रूट में आंसर आता है, रूट कितना आता है, सपोज करो थर्टी आ रहा है रूट, तो ये कोई परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हो, देखो फाइव का स्क्वायर कितना होता है, ट्वेंटी फाइव होता है, ठीक है। सिक्स का थर्टी सिक्स होता है, तो सिक्स का ज़्यादा हो जाएगा ना, देखो थर्टी, थर्टी से ऊपर ज़्यादा आ रहा है, तो हमें फाइव वाला लेना पड़ेगा। तो आपको जो लेना पड़ेगा वो क्या लेना पड़ेगा, क्वेश्चन नंबर, अगर मान लो वहाँ पे ऑप्शन में ट्वेंटी फाइव दिया है, साथ में क्या दिया है आपको ट्वेंटी एट दिया है, ट्वेंटी नाइन दिया है और ट्वेंटी सिक्स दिया है, तो आपका जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ट्वेंटी फाइव ही रहेगा, ठीक है। नीरेस्ट वाला लेना है आपको, जो नीरेस्ट मतलब इसका रूट का जो नीरेस्ट वाला होगा वो मैं आपको क्वेश्चन में आगे सॉल्व करके बताता हूँ। तो क्या देखो क्वेश्चन नंबर वन स्क्रीन के ऊपर ही है, distance between Ira and Anil, ठीक है। तो ईरा कहाँ पर है, ये ईरा है और ये अनिल है, ठीक है। तो इनके बीच का डिस्टेंस मुझे मतलब ये और ये फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो ये वाली लेंथ मुझे फाइंड आउट करनी है, तो पाइथागोरस थ्योरम लगेगा यहाँ पे, यहाँ का डिस्टेंस पता है, यहाँ का भी डिस्टेंस पता है, ये वाला फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो लगा लेते हैं पाइथागोरस थ्योरम, डी बी का, सॉरी डी बी, डी बी का स्क्वायर क्या हो जाएगा, तो रूट आ जाएगा यहाँ पे A D, A D square plus A B, A B का स्क्वायर। तो देखो ए डी की जो वैल्यू है वो कितनी है, सेवेंटी है, और ए और बी का कितना है, फिफ्टी है, ठीक है। तो इन दोनों का स्क्वायर ले लोगे और रूट यहाँ पर आ जाएगा, तो फोर नाइन जीरो जीरो इसका आ गया और टू फाइव जीरो जीरो इसका आ गया, तो कितना हो गया, नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, चार चार पाँच छः सात, seven four zero zero, root seven four zero zero answer आया। अब देखो इन्होंने, आपको याद है कि उन्होंने क्या कहा था, नंबर, जब हमने क्वेश्चन पढ़ा था तो वहाँ पे उन्होंने बोला था हमें use nearest whole number of steps in answering. तो आपको जो आंसर देना है वो कितने देना है, होल नंबर में देना है। देखो यहाँ पे हमें होल नंबर गिवन है, लेकिन मुझे यहाँ पे रूट में आंसर है, तो आपको करना क्या है, आप देखो सेवन फोर जीरो जीरो के जो नीरेस्ट वाला रूट है वो कौन सा हो सकता है। देखो अगर मैं एटी फाइव का करूँगा ना, देखो एटी फाइव का स्क्वायर कितना हो जाएगा, मल्टीप्लाई कर लेता हूँ यहाँ पे, देखो forty, forty one, forty two, ठीक है, सिक्सटी फोर, सिक्सटी एट, ठीक है, फाइव टू आठ नौ दस ग्यारह बारह, देखो सेवन टू टू फाइव, ठीक है, एटी फाइव का आ रहा है। अगर मैं एटी सिक्स का करता हूँ तो एटी सिक्स का थोड़ा और उसके नज़दीक आ जाएगा, ठीक है, लेकिन अगर मैं एटी सेवन का करूँगा तो वो आगे चला जाएगा, वो नहीं चाहिए मुझे, मुझे एटी सिक्स तक का चाहिए। तो आपका जो आंसर होगा वो यहाँ पे क्या होगा, नियरेस्ट वाला जो रहेगा वो एटी सिक्स रहेगा, क्योंकि एटी सिक्स का जो स्क्वायर होता है ना वो सेवन फोर जीरो जीरो के थोड़ा कम आएगा, मतलब सेवन थ्री समथिंग आएगा, कुछ भी आ सकता है लेकिन इतना ही रहेगा, सेवन फोर से जीरो जीरो आगे नहीं जाएगा, ठीक है। तो आपको जो आंसर होगा वो 86 रहेगा। क्यों? क्योंकि उन्होंने हमें बोला था ना कि नंबर ऑफ स्टेप्स के हमें जो ये जो आंसर देना है वो किसमें देना है, होल नंबर में देना है और नियरेस्ट वाला देना है जो नज़दीक होगा। तो इसके नज़दीक सबसे कौन सा है, यही है सेवन फोर जीरो जीरो। देखो कोई परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, ठीक है, ये कोई परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। परफेक्ट स्क्वायर क्या होता है, जैसे आप 85 आप चेक करोगे, 85 का जो स्क्वायर रहता है वो ये रहता है सेवन टू टू फाइव, ये एक परफेक्ट स्क्वायर है। अगर आप 86 का करोगे तब भी एक नंबर जो आएगा वो परफेक्ट स्क्वायर होगा, लेकिन ये जो सेवन फोर जीरो जीरो है ना ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, तो हमें इसके नज़दीक वाला चाहिए। तो इसके नज़दीक की जो वैल्यू है वो कौन सी आ रही है, 86 का अगर आप स्क्वायर करते हो ना तो वो वाली वैल्यू इसके नज़दीक आएगी, तो वही आपका आंसर होगा। तो 86 जो नंबर है वो आपका क्या रहेगा, होल नंबर आंसर रहेगा, ठीक है। आई होप आपको ये बात समझ में आई होगी। क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट हो चुका है, क्वेश्चन नंबर टू लेकर आता हूँ। तो गाइस क्वेश्चन नंबर सेकंड वाला चेक करो। देखो इसमें मुझे क्या करने की जरूरत नहीं है, ऑप्शंस लिखने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि देखो इसमें सिंपल पूछा है distance between Arya and Ira, तो आर्या ये ईरा ये, इन दोनों का टोटल डिस्टेंस क्या करना है, ऐड कर देना है। तो ये डिस्टेंस कितना है, ए टू डी सेवेंटी है और ए टू सी कितना है, सिक्सटी है। तो सेवेंटी प्लस सिक्सटी कितना हो गया, वन थर्टी। तो आपका आंसर क्या रहेगा, वन थर्टी रहेगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर थर्ड लेकर आता हूँ मैं। तो guys question number third screen के ऊपर ही है, distance between E T and Arya. तो ये ई टी है और आर्या ऊपर है, तो ई और सी का डिस्टेंस जो है वो फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो देखो इसमें क्या लगेगा, पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई होगा। तो मुझे क्या फाइंड आउट करना है, ई सी का स्क्वायर फाइंड आउट करना है। तो रूट किसका लूंगा मैं, ई ए का, ई ए का स्क्वायर प्लस सी ए का स्क्वायर, ठीक है, सी ए का स्क्वायर ये ले लिया। तो ई और ए का डिस्टेंस कितना है, फोर्टी है, तो फोर्टी का स्क्वायर आ गया प्लस सी ए कितना है, सिक्सटी है, सिक्सटी का स्क्वायर और रूट आ गया। तो फोर फोर जो सिक्सटीन, सिक्सटीन हंड्रेड यहाँ आ गया, थर्टी सिक्स हंड्रेड यहाँ पर आ गया। तो इन दोनों को ऐड करूंगा तो कितना हो जाएगा, छः छः बारह, एक ऊपर आ गया, तीन चार और पाँच, five two zero zero, root five two zero zero आया। लेकिन अगर आप देखोगे तो हमें क्वेश्चन में क्या बोला था, use nearest whole number of steps in answering. तो आपको जो करना है एक होल नंबर आंसर होना चाहिए नियरेस्ट वाला। ये ये नहीं बोल रहा कि परफेक्ट सेवेंटी टू ही चाहिए या नाइन्टी टू चाहिए, नियरेस्ट वाला बोला हुआ। तो देखो अब root five two zero zero जो है ना, ये एक परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, ठीक है, ये कोई परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। तो इसके नज़दीक वाला रूट कौन सा हो सकता है, देखो अब यहाँ चेक करो, सेवेंटी का अगर मैं स्क्वायर लेता हूँ तो देखो सेवन इंटू सेवन कितना होता है? फोर्टी नाइन तो इसका जो है फोर्टी नाइन हंड्रेड आएगा, ठीक है? फोर्टी नाइन हंड्रेड मुझे कितना चाहिए? फाइव टू के नज़दीक चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं चाहिए, इससे कम होना चाहिए, पर न, बट नज़दीक होना चाहिए। तो अगर मैं सेवेंटी टू का लेता हूँ तो देखो seventy two seventy fourteen forty nine fifty ठीक है? देखो four four five one five one eight four आ रहा है, ठीक है? तो ये इसके नज़दीक आ रहा है ना, देखो तो मतलब सेवेंटी टू का जो स्क्वायर है वो कितना आता है? फाइव वन एट फोर और मुझे जो चाहिए इससे कम चाहिए तो यही मेरा आंसर होना चाहिए। सेवेंटी टू नीरेस्ट वाला होल नंबर चाहिए ना मुझे तो इसका जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? सेवेंटी टू सेवेंटी टू है यहाँ पे ऑप्शन नंबर थ्री ठीक है? तो कहीं भी एक क्वेश्चन पूरा पढ़ा, पूरा पढ़ना चाहिए। वहाँ पे नीचे उन्होंने गिवन वो चीज़ें दी है डेटा दिया होता है कि अगर आपको जो आंसर देना है वो क्या देना है? नीरेस्ट होल नंबर में देना है। ठीक है? तो आपको वैसा ही अप्लाई करना पड़ेगा। अब देखो आंसर तो वैसे मेरा ये आ रहा है root five two zero zero लेकिन यहाँ मुझे root five two zero zero given नहीं है। तो कुछ बच्चे क्या करेंगे, उसको एन ओ टी कर देंगे नन ऑफ़ these but नहीं, पहले क्वेश्चन पूरा पढ़ो, समझो क्या बोल रहा है, फिर उसके बाद आंसर देना है, ठीक है? तो आई होप आपको ये वाला क्वेश्चन भी क्या है, समझ आ गया होगा। अब क्वेश्चन नंबर आगे वाला बताता हूँ मैं। तो क्या देखो क्वेश्चन नंबर फोर्थ स्क्रीन के ऊपर ये देखो व्हेन ऑल हैव हॉल्टेड मतलब जब सबके सब रुक जाते हैं which two out of four are the closest distance to each other तो गिवन ऑप्शन चेक करते हैं आर्या और इटी देखो आर्या और इटी का जो डिस्टेंस हमने पाइथागोरस थ्योरम लगा के चेक किया था तो कितना आया था? 72 स्टेप्स आया था इसका आंसर हमारा, ठीक है? होल नंबर में आया था, लेकिन 72 आया था। अब देखो, अगला वाला क्या बोल रहा है? आर्या एंड ईरा आर्या और ईरा तो देखो 60 प्लस सेवेंटी कितना होता है? 130 स्टेप्स हो जाता है। तो ये ज़्यादा हो जाएगा तो ये मेरा आंसर नहीं होगा। इटी एंड अनिल चेक करता हूँ, कहाँ इटी और अनिल, देखो, पाँच और चार कितना होता है? नौ, नाइन्टी स्टेप्स टोटल कितना हो गया ये? नाइन्टी स्टेप्स हो गया तो ये भी मेरा आंसर नहीं हो सकता। आई के बोल रहा है इटी एंड ईरा इटी कहाँ पर है? ये इटी है और ये ईरा है। देखो, सत्रह और चालीस, अगर आप इसका भी निकालोगे, ठीक है तो ये इससे तो ज़्यादा ही आएगा ना। देखो, सिक्सटी और फोर्टी का मुझे पता है सेवेंटी टू आया था, और यहाँ पे सेवेंटी दिया और फोर्टी सेम है तो सेवेंटी साठ से ज़्यादा है ना, दस पॉइंट ज़्यादा है तो इसका तो ज़्यादा ही डिस्टेंस आएगा। तो सबसे कम किसका रह रहा है? देखो, सेवेंटी टू ही रह रहा है। जब हमने पहले इसका और इसका पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करके जो आंसर निकला था वो 72 स्टेप्स निकला था, ठीक है। तुम्हारा आंसर क्या रहेगा? आर्या एंड इटी, यही मेरा आंसर रहेगा। देखो समझो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्लोजेस्ट डिस्टेंस बताना है मुझे, कौन से दो ऐसे वो हैं जिनका डिस्टेंस जो है वो क्या है, क्लोजेस्ट है, ठीक है। तो देखो आर्या और इटी का जब हमने पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई किया था तो वहाँ पे हमारा आंसर 72 स्टेप्स आया था, किसमें, होल नंबर में, ठीक है। अगर सपोज करो मैं इसका और इसका निकालता हूँ, देखो वैल्यू चेक करो, यहाँ पे साठ दिए या चालीस दिए, यहाँ पे साठ दिए और पचास दिए, तो ये ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन चेक करो, आपको चलो ये भी चेक नहीं करा, आप ऑप्शन चेक करो। दूसरा ऑप्शन क्या था मुझे, आर्या एंड ईरा। देखो आर्या और ईरा के टोटल स्टेप्स कितने हैं, साठ और छः और सात कितना होता है, एक तेरह, तो 130 हो गया, तो 130 स्टेप्स तो ज़्यादा हो गए ना, यहाँ पे 72 स्टेप्स निकले थे इन दोनों के बीच में, और यहाँ कितने आ रहे हैं 130 स्टेप्स, तो ये वाला मेरा आंसर नहीं हो सकता। इन्होंने क्लोजेस्ट डिस्टेंस बोला है, क्लोजेस्ट डिस्टेंस कौन सा है, किस किस वाले का है। इटी एंड अनिल चेक करो, इटी कहाँ पर है, ये है, अनिल यहाँ पर है, तो पाँच और चार नब्बे, तो ये नब्बे स्टेप्स हो रहा है, तो ये भी मेरा आंसर नहीं हो सकता। आगे बोल रहा है इटी एंड ईरा, अब देखो इटी और ईरा ये है सेवेंटी और फोर्टी, ऊपर देखो सिक्सटी और फोर्टी, ये कम है और ये कितना है, ये ज़्यादा है वाले, तो ऑब्वियसली मेरा इटी और आर्या का डिस्टेंस जो है वो क्लोजेस्ट वाला रहेगा, तो आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ लेकर आता हूँ मैं। गाइस क्वेश्चन नंबर फिफ्थ चेक करो, पहले वाले में मुझे क्या करना था, क्लोजेस्ट डिस्टेंस निकालना था, अब मुझे फारदेस्ट डिस्टेंस निकालना है, ऑप्शन मेरे सेम यही है, ठीक है। क्वेश्चन फाइव में क्या करना है, मुझे farthest distance distance find out करना है और ऑप्शंस मेरे यही हैं, तो इनमें से मुझे बताना है कि सबसे दूर का डिस्टेंस किन दोनों के बीच में। तो देखो यहाँ चेक करो, पहला ऑप्शन क्या बोल रहा है आर एंड टी, ऑप्शन भी सेम है, क्वेश्चन फिफ्थ में यही वाले ऑप्शन है, तो मैंने यहाँ पर नहीं लिखा है, ठीक है। तो पहला चेक करो आर और टी, देखो आर और टी का जो है वो कितना है, फारदेस्ट तो नहीं है तो क्लोजेस्ट है, सेवेंटी टू स्टेप्स आया था इसका। आगे क्या बोल रहा है आर एंड ईरा, देखो आर ए और ईरा का कितना है six four seven one thirty, total कितना आ रहा है वन थर्टी आ रहा है। ईटी और अनिल का कितना आ रहा है पाँच चार नौ, इसका नाइन्टी आ रहा है, ठीक है। और लास्ट वाला क्या है इटी एंड ईरा, इटी ये है और ईरा ये है सेवेंटी और फोर्टी। अगर आप इसका भी करोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा सेवेंटी फोर तक ही आएगा, इसका अगर सेवेंटी टू आ रहा है तो इसका सेवेंटी फोर रख लो। तो मुझे फारदेस्ट चाहिए, तो फारदेस्ट कौन सा है वन थर्टी, तो वन थर्टी किसका आ रहा है आर और ईरा का, तो ऑप्शन नंबर क्या रहेगा बी, मतलब फिफ्थ का फारदेस्ट डिस्टेंस वाले का आंसर क्या रहेगा R and Ira, closest distance वाले का आंसर रहेगा आर एंड ई टी, ठीक है। तो आप ये खुद क्वेश्चन एक बार सॉल्व करके देखना, फिर मुझे बताना कि आपको ये क्या है समझ में आता है या नहीं आता है, ठीक है। तो गाइस क्वेश्चन नंबर ये चेक करो, ये जो है शेडो बेस्ड वाला क्वेश्चन है, ठीक है। कौन सा है शेडो बेस्ड का, तो ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ में लगा लेता हूँ। और हमेशा याद रखो जो मॉर्निंग का टाइम रहता है, मॉर्निंग मतलब सनराइज का टाइम, तो सनराइज के टाइम में जितनी भी शेडोज है वो पता है कहाँ पे बनती हैं, वो सारी की सारी वेस्ट में बनती हैं, हमेशा याद रखना। सनराइज के टाइम पे, किसके, सनराइज के टाइम पे सारी की सारी शेडोज कहाँ बनती है, वेस्ट में। और एक और डायग्राम बना लेता हूँ, सनसेट, सनसेट या इवनिंग के टाइम में सारी की सारी शेडोज कहाँ बनती हैं, वेस्ट में बनती है। सनसेट कहाँ पे होता है, यहाँ पे होता है, वेस्ट पे होता है ना, तो यहाँ लिख देता हूँ सनसेट, यहाँ लिख दिया मैंने, ठीक है। सनराइज कहाँ से होता है, हमेशा ईस्ट से होता है, और सनसेट कहाँ होता है, हमेशा वेस्ट से होता है। तो सनराइज या मॉर्निंग के टाइम में कोई भी इंसान जहाँ मर्जी देख रहा हो, चाहे वो नॉर्थ को देख रहा हो, चाहे वो साउथ को देख रहा हो, चाहे वो ईस्ट को देख रहा हो, उसकी सारी की सारी शेडो वेस्ट में बनेगी। अगर कोई बंदा वेस्ट को देख रहा है सनराइज के टाइम पे तो उसकी शेडो वेस्ट में ही बनेगी, ठीक है। उसी तरह से सनसेट के टाइम में, मतलब सनसेट होता है इवनिंग का टाइम, इवनिंग के टाइम में जो होता है ना वो क्या होता है, मतलब सनराइज कहाँ पे होता है, सनसेट होता है वेस्ट में, वेस्ट में सूरज यहाँ पे रहता है ना सन सनसेट के टाइम पे, तो जितनी भी शेडोज बनती हैं वो ईस्ट में बनती है, चाहे आप नॉर्थ को देखो, साउथ को देखो, वेस्ट को देखो, सारी की सारी शेडोज कहाँ बनेगी, ईस्ट में ही बनेगी, ठीक है। तो हमेशा ये दो चीज़ें याद रखनी है आपको जब भी शेडो बेस्ड वाले क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। तो देखो ये वाला क्वेश्चन चेक करते हैं, वन मॉर्निंग आफ्टर सनराइज, मतलब सनराइज की बात कर रहा है, Riya and Lovely were talking to each other face to face. तो देखो मैं फेस टू फेस कर रहे हैं ना बात, तो मैं ऐसे बना लेता हूँ, लेकिन मैंने यहाँ पे क्या किया, अभी तक नाम नहीं दिया है कि रिया और लवली आएगी कहाँ पे, ठीक है। तो ये जो जगह है वो कौन सी है, तिलक स्क्वायर बोल दिए, ठीक है। If Lovely shadow was exactly to the right of Riya, Riya के राइट में, ठीक है, सनराइज टाइम में देखो रिया के राइट में मतलब देखो अगर सपोज करो मैं रिया को यहाँ बना लेता हूँ तो रिया के राइट में तो यहाँ पर शेडो कभी नहीं बनती है सनराइज के टाइम में। अगर मैं राइट क्या कर लूँ, यहाँ पे बना लूँ, मतलब फेस टू फेस बोला तो देखो डायरेक्शंस तो यही दो रहेंगी, इस ये वाले डायरेक्शन नहीं आएंगी ना, मुझे यही बोला ना फेस टू फेस डायरेक्शन, तो मेरी फेस टू फेस डायरेक्शन क्या रहेगी, ये रहेगी। अगर सपोज करो मैं ये जो है रिया जो है रिया को यहाँ बना लेता हूँ, तो बोला क्या मुझे, if Lovely shadow was exactly the right of Riya, तो अगर मैं रिया को यहाँ बना लेता हूँ तो लवली की शेडो यहाँ पर आ जाएगी, लेकिन सनराइज के टाइम पे शेडोज जो बनती है सबकी सब वेस्ट में बनती है, ठीक है। तो मुझे ल-, रिया को कहाँ रखना पड़ेगा, नॉर्थ में यहाँ रखना पड़ेगा, इस वाले डायरेक्शन में, तभी वो क्या करेगी, उसका राइट क्या आएगा, मतलब साउथ में रखूंगा ना उसको ऐसे करके, तभी उसका राइट क्या आएगा, यहाँ पर आएगा। देखो अगर मैं रिया को यहाँ रखता हूँ तो रिया का जो राइट है, राइट क्या रहेगा, अगर रिया साउथ को देखती है तो उसका राइट जो रहेगा वो ये रहेगा, और सारी की सारी शेडोज वेस्ट में बनती है, तो ये वेस्ट वाली जगह आ गई, ठीक है। तो यहाँ पे बन रही है क्या, किसकी शेडो, लवली की। तो लवली कहाँ फेस करेगी, लवली करेगी नॉर्थ को फेस करेगी, ठीक है। लवली जो करेगी वो नॉर्थ को फेस करेगी। तो यहाँ यही पूछा उन्होंने विच डायरेक्शन वो लवली वाज फेसिंग, तो लवली नॉर्थ को फेस करेगी। तो कहीं भी क्वेश्चन सॉल्व करना हो ये वाला डायग्राम ड्रॉ कर लो। अगर मॉर्निंग का टाइम दिया है सनराइज का तो सनराइज वाला बना लो, अगर सनसेट का दिया है तो ये वाला डायग्राम बना लेना, फिर आपका क्वेश्चन ईजिली सॉल्व हो जाएगा। तो देखो क्वेश्चन में बोल के रहा था if Lovely shadow was exactly to the right of Riya. देखो दो मुझे फेस टू फेस दिए तो मुझे सिर्फ यही इस नॉर्थ और साउथ से लेना देना है, मुझे वेस्ट और ईस्ट में कुछ नहीं देखना है, ठीक है। तो अगर मैं फेस टू फेस कर रहा हूँ, मतलब जैसे ये दो फेस हैं, अब देखो यहाँ उन्होंने बोला है if Lovely shadow was exactly to the right of Riya, Riya के राइट में क्या है, लवली की शेडो है, तो रिया का राइट, अगर मैं रिया को यहाँ रखता हूँ, ठीक है, मतलब रिया की अगर मैं नॉर्थ डायरेक्शन रखता हूँ तो राइट उसका कहाँ बनेगा, यहाँ पे बनेगा, और राइट में कहीं भी शेडो नहीं बनती है, सनराइज के टाइम में सारी की सारी शेडोज यहाँ बनती है, हमेशा याद रखना, ठीक है, जो एरो मैंने दी है। सनराइज के टाइम में जहाँ मर्जी किसी भी डायरेक्शन में आप देखोगे शेडो सिर्फ वेस्ट में ही बनेगा, और जो सनसेट का टाइम होता है उसमें आप जहाँ मर्जी देखो शेडो वो जो बनेगा ना, शेडो वो कहाँ बनेगा, ईस्ट में बनेगा, जो एरो दिए है ईस्ट के लिए दिए तो ईस्ट में बनेगा, ठीक है। तो अगर मैं सपोज करो लव रिया को यहाँ पर बिठाता हूँ, ठीक है, रिया को नॉर्थ में बिठाता हूँ, तो राइट साइड में किसकी शेडो बननी चाहिए, लवली की शेडो बननी चाहिए, लेकिन शेडो हमेशा सनराइज के टाइम में वेस्ट में बनती है। तो मैं अगर रिया को नॉर्थ में बिठाता हूँ तो रिया का जो ये नॉर्थ है, ठीक है, नॉर्थ है, तो उसका राइट कहाँ होगा, यहाँ पे, उसके राइट में वेस्ट में इसकी बन शेडो बन रही है लवली की। तो देखो अगर मैं किसी पर्सन सपोज करो यहाँ पे मैं रिया को बिठा रहा हूँ तो रिया का राइट क्या होगा, वो साउथ को देखती है, तो राइट ये होगा और लेफ्ट यहाँ होगा, तो राइट में क्या बन रहा है, लवली की शेडो बन रही है, तो एग्जैक्टली बोल ठीक बोल रहा है ये वेस्ट में ही शेडो बनती है। तो रिया क्या रहेगी, रिया जो रहेगी वो साउथ को फेस करेगी और लवली जो करेगी वो क्या करेगी, नॉर्थ को फेस करेगी, ठीक है।
अगर रिया साउथ में फेस करेगी तभी जाके उसके राइट में क्या बनेगा, राइट मतलब वेस्ट हुआ तो राइट में बनती है ना शेडो, मतलब सनराइज के टाइम में वेस्ट में बनेगी तो तभी राइट में शेडो बनेगी, ठीक है। ये वेस्ट लिखती है मैंने। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो गाइस देखो एक और क्वेश्चन है, शेडो बेस्ड वाला क्वेश्चन है। तो देखो ये जो बोल रहा है वन इवनिंग बिफोर सनसेट, तो इवनिंग का टाइम है ना, तो आपको करना क्या है, आपको ये ड्रॉ कर लेना है, east west north, sorry east west ये हो गया ना, ये नॉर्थ ऊपर आ गया और साउथ के आगे यहाँ पर आ गया, ठीक है। अब देखो जो वेस्ट है ना, वेस्ट, ये सनसेट का जो टाइम रहता है वो ये रहता है, ठीक है। हमेशा सनसेट या इवनिंग जो होता है वो वेस्ट साइड पर होता है। तो सूरज होता है कहाँ पे छिपता है, वेस्ट साइड छिपता है। तो सारी की सारी शेडोज कहाँ बनेगी आपकी, सनसेट के टाइम पे सारी की सारी शेडोज ईस्ट में बनती है, हमेशा याद रखना। चाहे आप ऊपर को देख रहे हो, चाहे नीचे को देख रहे हो, चाहे आप वेस्ट को देख रहे हो, आपकी शेडो कहाँ बनेगी, ईस्ट में ही बनेगी। चाहे आप ईस्ट को देख रहे हो तब भी शेडो ईस्ट में ही बनेगी, ठीक है। हमेशा याद रखना, सनसेट के टाइम में क्या बनती है, सारी शेडो ईस्ट में बनती है और सनराइज के टाइम में सारी शेडोज वेस्ट में बनती है। क्वेश्चन चेक करो, one evening before sunset two friends Madhav and Ram were talking to each face to face, ठीक है। तो फेस टू फेस क्या कर रहे हैं, बातें कर रहे हैं, ठीक है। अब बोल रहे हैं if Ram shadow was exactly to his right side. अब देखो अगर सपोज करो राम जो है नॉर्थ को फेस कर रहा है तो शेडो कहाँ बन रही है उसकी, राइट बोल रहे हैं, तो यहाँ पर साउथ करे तो राइट ये होगा, तो शेडो जो बनती है वो तो यहाँ बनती है सनसेट के में, तो मैं उसको साउथ डायरेक्शन में नहीं कर सकता, ठीक है। किसको, राम को जो मैं साउथ डायरेक्शन में नहीं कर सकता। अगर सपोज करो मैं राम को क्या करता हूँ नॉर्थ डायरेक्शन में लिख लेता हूँ, तो राइट साइड में क्या बन जाएगी, शेडो बन जाएगी। तो यही बोल रहे हैं ना, if Ram shadow was exactly to his right side, तो राइट साइड पे कब बनेगी, जब मैं अगर नॉर्थ को, राम को नॉर्थ को फेस करूंगा तो उसका राइट क्या होगा, यहाँ पे आएगा। और शेडो सनसेट के टाइम में कहाँ बनती है, ईस्ट में बनती है। तो राम जो आ गया वो मेरा कहाँ आ गया, यहाँ पर आ गया, ठीक है। उसकी शेडो जो बन रही है वो यहाँ पे बन रही है, ठीक है। ये हो गया। अब मुझे बोल के आगे which direction was Madhav facing, तो ऑब्वियसली पता है अगर राम नॉर्थ को देख रहा होगा, नॉर्थ में देखेगा तभी उसकी शेडो कहाँ बनेगी, राइट साइड मतलब ईस्ट में बनेगी। तो दूसरा बंदा जो देख रहा होगा वो कहाँ देख रहा होगा, साउथ को देखेगा। तो ये कौन सा बंदा है, ये यहाँ पर माधव जो है, माधव। तो इसका जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सी साउथ, ठीक है। आई होप आपको ये समझ आएगा। देखो बहुत ईजी क्वेश्चन होते हैं, बस ये आपको डायग्राम याद होना चाहिए। ये सनसेट का डायग्राम है और सनराइज का जो डायग्राम रहता है वो कैसा रहता है, देखो सनराइज का जो डायग्राम रहता है वो ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, ठीक है। तो सनराइज यहाँ से होता है, सारी की सारी शेडोज कहाँ बनती है, वेस्ट में बनती है, ठीक है। तो यहाँ लिख देता हूँ मैं सनराइज। और हमेशा क्वेश्चन जो आता है वो फेस टू फेस आता है, मतलब जैसे एक बंदा है खुद को फेस कर रहा होगा और एक दूसरे को फेस कर रहा होगा, इस तरह से आएगा। जैसे अब यहाँ पे क्वेश्चन ये बोला था कि if Ram shadow was exactly to his right side. अब देखो अगर मैं राम को साउथ में बनाता हूँ सपोज करो, तो इसका जो राइट आएगा वो यहाँ पर आएगा। तो सनसेट के टाइम में शेडोज कहाँ बनती है, ईस्ट में बनती है, ना कि राइट यहाँ पे, वेस्ट में नहीं बनेगी, ईस्ट में बनेगी। तो यहाँ पर तो राइट इस साइड आ रहा है ना, तो ये तो मैं कभी नहीं कर सकता। अगर मैं नॉर्थ लूंगा तो उसका राइट यहाँ पे आ जाएगा और शेडो जो बनती है वो ईस्ट में बनती है, मतलब राइट साइड में करूंगा तो ईस्ट ही आएगा ना, तो ईस्ट में बनेगी। तो इसलिए मैंने राम को क्या लिया, नॉर्थ वाली डायरेक्शन पे लिया और दूसरे वाले को क्या लिया, साउथ में। तो ये मेरा एग्जैक्ट डायग्राम है, ठीक है।
अब लास्ट क्वेश्चन मैं बताता हूँ, शेडो बेस्ड वाला क्वेश्चन है, उसके बाद क्या करेंगे हम इस वाली video को स्टॉप कर देंगे, ठीक है। तो गाइस ये लास्ट क्वेश्चन है, चेक करो कि बोल रहा है वन मॉर्निंग, मतलब मॉर्निंग का टाइम है, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि मॉर्निंग के टाइम में क्या होता है, सनराइज यहाँ से होता है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ, सॉरी हमेशा ही ना ये गलत हो जाता है मुझसे भी, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ और ये साउथ, ठीक है। तो ये मॉर्निंग का टाइम ये रहता है, सनराइज लिख देता हूँ, ठीक है। सारी की सारी शेडोज कहाँ बनती है, वेस्ट वाली डायरेक्शन में बनती है। अब तो क्वेश्चन चेक करो, क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, one morning after sunrise Pramod and Saket were standing in a park with their backs. अब देखो विद their back मतलब पीठ से पीठ मिलाई है, तो पीठ से पीठ कैसे मिलेगी, ऐसे और ऐसे, ठीक है। फेस कैसे मिलते हैं, अगर फेस टू फेस लिखा हो तो ऐसी वाली डायग्राम बनती है, फेस टू फेस में ऐसी डायग्राम बनती है। और ये कौन सी डायग्राम है, ये बैक्स की, मतलब एक दूसरे को पीठ दिखा रहे हैं, ठीक है। तो मैं ये डायग्राम बना लेता हूँ ऐसे ऐसे करके, ठीक है। अब देखो आगे क्या बोल रहा है, Pramod shadow fell exactly towards his left hand side, Pramod shadow fell exactly towards his left hand side. तो देखो अगर यहाँ मैं अगर प्रमोद को नॉर्थ वाली डायरेक्शन में बनाता हूँ तो इसकी शेडो कहाँ बनेगी, देखो ये राइट बन रहा है, ठीक है। लेफ्ट तो यहाँ आएगा, तो यहाँ पे मैं प्रमोद को नहीं रख सकता, ठीक है। अगर मैं प्रमोद को क्या कर रहा हूँ, साउथ डायरेक्शन में रख रहा हूँ, ठीक है। अगर मैं प्रमोद को साउथ डायरेक्शन में रखता हूँ तो उसका जो लेफ्ट आएगा वो यहाँ पर आएगा, ठीक है। लेफ्ट यहाँ आएगा, लेकिन साइड साइड शेडो वेस्ट में बनती है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, प्रमोद को नॉर्थ में ही रखना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि देखो अगर मैं प्रमोद को नॉर्थ में रखता हूँ तभी भी ये एग्जैक्टली वाली स्टेटमेंट मेरी सेटिस्फाई हो रही है, Pramod shadow fell exactly to his left hand side. अगर मैं प्रमोद को यहाँ लिखता हूँ तो लेफ्ट हैंड साइड कौन सा हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा। और सारी की सारी शेडोज देखो मॉर्निंग के टाइम में कहाँ बनती है, वेस्ट में बनती है। तो मैं प्रमोद को कहाँ लिखूंगा, यहाँ पे लिखूंगा, ठीक है। Then which direction was Saket facing, तो साकेत कौन सी फेस कर रहा है डायरेक्शन को, ये साउथ को कर रहा है, ठीक है, ये साकेत है। तो आपको साकेत की डायरेक्शन बोलिए तो ऑप्शन नंबर सी क्या रहेगा आपका आंसर रहेगा, ठीक है। तो मैंने इसमें किया क्या, मुझे बोल रहा है Pramod shadow fell exactly towards his left hand side, ठीक है। बैक टू बैक मैंने इनको पहले बना दिया है। बैक टू बैक क्या होता है, मतलब पीठ से पीठ मिला रहे हैं, ठीक है। अब देखो अगर मैं प्रमोद को साउथ में फेस करता हूँ तो उसका लेफ्ट जो रहेगा, साउथ में हमेशा लेफ्ट कहाँ आता है, इस साइड आता है, और राइट यहाँ पर आता है, ठीक है। ये तो आपको पता ही है। नॉर्थ में जो आता है, यहाँ लिख देता हूँ, ये राइट है और ये क्या लेफ्ट है, और नॉर्थ में कोई फेस कर रहा है तो उसका राइट यहाँ पर आता है और उसका लेफ्ट यहाँ पे आता है, ठीक है। तो देखो अब बोल रहे हैं Pramod shadow fell exactly toward his left hand side. अगर प्रमोद साउथ को फेस कर रहा है तो उसकी शेडो लेफ्ट में कहाँ आ रही है, यहाँ पे, लेकिन मॉर्निंग के टाइम में शेडो कहाँ आती है, वेस्ट में आती है। तो मुझे प्रमोद को कहाँ रखना पड़ेगा, प्रमोद को नॉर्थ में रखना पड़ेगा, तभी वो लेफ्ट में दिखेगा और उसकी शेडो वेस्ट में बनेगा, ठीक है। तो मुझे प्रमोद को कहाँ रखना पड़ेगा, यहाँ पे। प्रमोद को मैंने यहाँ रखा नॉर्थ में, तो ऑब्वियसली दूसरा बंदा जो है वो साउथ को फेस कर रहा है, ठीक है। बैक टू बैक है ना, तो बैक टू बैक की डायग्राम ऐसे बनती है, फेस टू फेस की ऐसे बनती है।
तो आई होप आपको ये वाला क्वेश्चन जो है शेडो बेस्ड वाले ही समझ में आएंगे। सिर्फ दो डायग्राम्स याद रखनी है, एक सनराइज वाली रखनी है और एक सनसेट वाली रखनी है। सनराइज के टाइम पे क्या होता है, सारी की सारी शेडोज वेस्ट में बनती है। अगर सनराइज के टाइम में कोई बंदा ईस्ट को भी देख रहा है ना, तो उसकी शेडो बनेगी कहाँ, वेस्ट में ही बनेगी। अगर कोई बंदा वेस्ट में फेस कर रहा है तब भी उसकी शेडो क्या बनेगी, वेस्ट में ही बनेगी, ठीक है। तो हमेशा याद रखना ये सब चीज़ें। तो कोई भी न्यू एस्पिरेंट या स्टूडेंट ने मेरा ये video देखा है, उसे लगता है कि ये question exam point of view से क्या है बढ़िया लगे उन्हें, तो उन्हें करना क्या है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, ठीक है, और video को लाइक और शेयर कर देना, ताकि आपके कोई फ्रेंड्स हों या कोई आपके व्यूअर्स हों, अगर वो मेरा चैनल देखते हैं तो वो भी reasoning का यहाँ से क्या कर सकते हैं, ग्रैब कर सकते हैं। कंटेंट टोटली free है, आप किसी को सजेस्ट कर सकते हो मेरा चैनल, या आपके कोई फ्रेंड्स हैं या कोई कुछ कोचिंग ले रहे हैं इसकी बैंकिंग की या SSC GL के reasoning का ले रहे हैं, तो वो भी क्या कर सकते हैं, यहाँ पे चेक कर सकते हैं एक बार, ठीक है। तो ये दो काम आपने तभी करने हैं जब आप मेरा इस video से कुछ क्या करते हो, गेन करते हो, ठीक है। तो बाय, आज का video इतना ही है, टेक केयर, बढ़िया तरीके से पढ़ना।